हाव रफीक्स सैमसंग नोट 10 लाइट इंकामिंग कॉल प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों स्वागर अब सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर इंकामिंग कॉल प्रॉब्लम सॉल्फ के से कर सकते हैं इंकामिंग कॉल के रिलेटे दोस्तों याप पर जितने भी सॉलूइशन से मैं आपको इस वीडियो पर देने वाला हूँ जैसे कि दोस्तों याप मान लेजे कुछ सेटिंग के वज़े से प्रॉब्लम आ रहा है उसको कैसे सॉल्फ कर तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप आनलाइन पेसा कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले चीज़ यहाँ पर आपको करना क्या है अगर आपको इनकामिंग कॉल में किसी भी तरह का प्रावल्म आता है तो पहले दोस्तों आपको चेक करना होगा कि आपके मोबाइल पर इनकामिंग रिचार्च है या नहीं है तो ठीक है अगर नहीं है तो रिचार्च क को आप ओफ करके रख दीजिए ठीक है ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो आपका वाइफाई कोलिंग बन होना चाहिए अगर वाइफाई कोलिंग बन कर दीजिए क्योंकि वाइफाई करने कर रहेगा और अगर कोई कॉल करते तो कई बार दोस्तों यहाँ पर क्या होते है काल लग नहीं पाते ठीक है तो आपको यह चीज ध्यान पर रखना है एंधन दोस्तों यहाँ पर आपको ठीक है यह बन यह ओन किया हुआ है तो आपको यह बन करना होगा ठीक है उसके बाद दोस्तों आप चेक करके देखें सॉल्फ हो जाएगा प्रॉब्लम तो पहले चीज़ आपको यह सारे बैसिक नोलेच रखना बहुत जरूरी है सारे साथ दोस्तों आप क्या कर सकते चाहर आप और आपको ने टो कैं रिलेटेट कोई भी इश्व है तो जाएये दोस्तों अपने मॉबाइल के reset कर देना है और mobile pattern या फिर password भरके उसको reset करना है उसके बाद दोस्तों जाए connection पर connection पर जाके आपको mobile network select करना है network mode पर जाके network को switch करना है network दोस्तों check करें 4G 3G 2G जो भी आपकी area में चल रहा है वो use करें अगर आपको confusion हो रहा है तो network operators पर जाए यह select network automatically का option on है तो इसको बन कर दीजिए manual network दिखाई देगा जो भी network available है आप उसको connect करके use कर सकती है ठीक है तो यह सारे solution करने के वार आपका problem solve हो जाएगा और दोस्तों mobile software अगर आपका update नहीं है तो mobile software update करके आप चेक कीजिए आपका complete problem fix हो जाएगा by any chance अगर आपको incoming call के related कोई भी problem आते हैं तो आप directly customer service को call करके पूछ लेना ठीक है मैं आपको यही suggest करूंगा अगर आपका एटल सिम से दोस्तों आप call नहीं कर पा रहे तो दूसरे एटल सिम से call लागा के देखिए अगर आपके जियो सिम से नहीं रहे तो दूसरे से करके देख सकते ठीक है तो इस तरह के से आप यह भी कर सकते हैं तो बस दूस्तों incoming call के related जितने भी मैंने solution था वो दे लिया आपका problem इसी तरह के से fixed होगा उमीड करते वीडियो आपको पसंद होगा thanks for watching